देश में संचार क्रांती नई करवट ले रहा है अब आपको अपने रिष्टेदारों, सगे संबंधियों, ओफिसियल कारी के लिए नेटवरंकिंग प्रॉब्लम से रूबरू नहीं होना पड़ेगा आपके लिए खुशी देने बाली बात ये है कि देश के 2500 शहरों में 5G सेवा श्रू हो गई है उसमें उत्राखंट के हलदवानी, हरिद्वार, रुदरपूर, रिषिकेश वरास्थानी दहरादून समेद राज के 21 शहर भी शामिल है जहां अब आप भी 5G का अनंद ले सकेंगे हलदवानी में टेलीकॉम कंपणी रिलाइंस जीओ ने अपनी हाइज स्पीड इंटरनेट 5G सर्विस का वस्तार कर दिया है नैसे माब हलदवानी समेद राज 21 शहरों के लोग भी 5G का इस्तमाल कर सकेंगे हलदवानी के मेयर डॉक्टर जोगिंद रपाल सिंग रोतेला ने 5G इंटरनेट सेवा का आज शुभारम किया है रिलाइंस से जीओ ने कई शहरों में इसकी शुरुवात कर दी है हलदवानी में 5G सेवा शुरू करने वाला जीओ एक मात्र ओपरेटर है आप भी सुनी क्या कह रहे है मेयर और जीओ कमपनी के हैट गौरवानन्द देखे 5G का लॉंच होना अपने आप में बहुत बड़ी बात है एक अच्छा दिन है और पूरे देजवर में जीओ ट्रू 5G द्वारा लॉंचिंग लगबग 200 सेहर में की गई है और कुमाओ का प्रमुक सेहर भी उसमें सामील है हल्दवानी इसके लिए मैं जीओ की पूरी टीम को बहुत बढ़ाई देता हूं कि connectivity के छेतर में, परेटन के छेतर में, यह governance के छेतर में, बैंकिंग के छेतर में, लगबग जितने भी छेतर services के जुणे हैं, उनका augmentation इससे होगा, उनका उच्छे करन इससे होगा, मैं जियो की टीम को बहुत बढ़ाई देता हूं कि उन्होंने हल्दवानी जो कुमाओं का प्रमुक सहर है, उसको भी इन धाई सो सहरों में सामिल किया, तो जियो की services कल तीन शहरों में उत्राखंड के लाँच हुई है, और उत्राखंड में आज हमने टोटल साथ शहर लाँच कर दिये हैं, और मार्च के मध्य तक हम करीबन करीबन सारा उत्राखंड के प्रमुक ज में और विकास की योजनाओं में, जैसा अभी मेर साब ने भी बताया, इग वर्नेंस में, मेडिकल से वाओं में, क्रिशी के शेत्र में और सिक्षा के शेत्र में इससे बहुत लाब होगा, और आम जन मानस को और इससे चुड़े हुए जितने भी student हैं, चाहे वेवसाई है उनको जियो ट्रू 5G Services से बहुत आने वाले समय में लाब होगा, तो हम देश के और शेत्र की विकास के लिए प्रतिबंध हैं, और जियो टीम इस कमिटेड की हम उतराखंड के कोने-कोने में जियो की Services को 2023 के एंड तक लाँच करेंगे, थैंक यू वेरी मच, मैंने मिस गौ